दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं लोन प्री क्लोज या फिर foreclosure charges के बारे में। मतलब अगर आप अपना लोन अवधि से पहले ही अगर क्लोज या फिर प्री क्लोज करना चाहते हो तो उसमें क्या क्या चार्जेस देना पड़ेगा और साथ ही साथ ही साथ दोस्तों आपको ध्यान रखना पड़ेगा एक बहुत इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन के बारे में जो कि इस वीडियो में मैं देने वाला हूँ। सो वीडियो को जरूर देखिएगा। दोस्तों मैं हूँ हसन, आप देख रहे हैं you need to know. Video में आगे जाने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है, अगर आप चैनल पे नए हो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो का कंटेंट अगर अच्छा लगता है तो लाइक और शेयर करना ना भूलें। तो चलिए दोस्तों बात करते हैं मेन टॉपिक के ऊपर कि चार्जेस क्या लगता है। उससे पहले आपको बता देना चाहूँगा एक इंपॉर्टेंट पॉइंट जो कि आपको ध्यान रखना पड़ेगा। बोला जाता है फिनेंशियल लैंग्वेज में लॉकिंग पीरियड। अब ये लॉकिंग पीरियड क्या होता है बता देना चाहूँगा कि जब भी आप लोन लेते हो तो उस समय से लेके एक अवधि होता है फिक्स, उस अवधि तक आपको लोन जो है चालू रखना ही होता है। मतलब उससे पहले आप लोन को foreclose नहीं कर सकते हो, उसी को बोला जाता है लॉकिंग पीरियड। अब सवाल आता है लॉकिंग पीरियड कितना महीने का होता है। दोस्तों देखिए डिपेंड करता है लेंडर टू लेंडर, मतलब loan company to loan company. किसी का तीन महीना रहता है, किसी का छः महीने, किसी का एक साल, किसी का डेढ़ साल, ऐसा रहता है। मतलब उतना दिन तक आपको लोन जो है भरना ही पड़ेगा, उसके बाद ही आप जो है loan foreclose या फिर प्री क्लोज कर सकते हो। तो इस बारे में जरूर ध्यान रखिएगा। अब बात करते हैं दोस्तों चार्जेस क्या लगता है। देखिए दोस्तों चार्जेस में आगे जाने से पहले आपको बता देना चाहूँगा, आप चाहे तो हर महीने आप अपना एक्स्ट्रा चार्जेस बचा सकते हो अगर आप अपना लोन का ईएमआई ड्यू डेट या फिर उससे पहले करते हो। तो एग्जाम्पल के लिए अगर आपका ड्यू डेट 28 तारीख है तो आपको आखिरी जो डेट होता है वो होता है 28 तारीख, या फिर आप 27 या 26 को भी कर सकते हो, लेकिन एक्स्ट्रा नहीं होना चाहिए। मतलब ड्यू डेट के बाद पेमेंट नहीं करना होता है, उससे आपको पेनल्टी लगता है जो कि एक्स्ट्रा आपको देना पड़ता है। साथ ही साथ आपका जो क्रेडिट स्कोर होता है उसमें भी नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ता है। और दोस्तों दोस्तों आपको बताना चाहूँगा, अगर आप अपना लोन का ईएमआई समय पे भरते हो, ना केवल आपका चार्जेस बचता है, साथ ही साथ आपका क्रेडिट स्कोर भी इंप्रूव होता है, जिसके चलते आगे आपको टॉप अप लोन मिलने का चांसेस जो है बढ़ जाता है। और इसमें एडिशनली क्या मिलता है, कभी कभार देखा गया है कि लोन कंपनी या फिर बैंक के तरफ से आपको एक्स्ट्रा बेनिफिट भी दिया जाता है। एग्जाम्पल के लिए आपका जो रेट ऑफ इंटरेस्ट उसमें आपको डिस्काउंट मिलता है, या फिर आपको गिफ्ट वाउचर या फिर कैशबैक भी मिल जाता है। तो ज़रूर जो है आप अपना ईएमआई समय से पहले, मतलब ड्यू डेट या फिर ड्यू डेट से पहले भरें, जिससे आपको फ़ायदा मिले। इसके बारे में अगर आप अधिक जानकारी लेना चाहते हैं तो वीडियो का डिस्क्रिप्शन में बजाज फाइनेंस का जो ऑफिशियल वेबसाइट है, इसका जो भी स्क्रिप्ट है, जो भी मैंने बताया उसका डिटेल्स है, वो आप वहाँ पर जाके भी आप रीड कर सकते हो। तो चलिए दोस्तों बात करते हैं अभी जो मेन मुद्दा है उसके ऊपर कि हम foreclosure charges कितना पे करें। देखिए दोस्तों foreclosure जो चार्जेस होता है वो वेरी करता है लेंडर टू लेंडर। अभी यहाँ पे मैं एग्जाम्पल के लिए दिखाना चाहूँगा, ये है दोस्तों एक एनबीएफसी है जिसका नाम है फ्लोट्रॉन इंडिया, और आप लोग जानते हो कि मनी व्यू एप्लीकेशन है, इसका ही पार्टनर है, लेंडिंग पार्टनर है। तो इनका देखिए आप चार्जेस यहाँ पे मैं दिखा रहा हूँ, यहाँ पे देखिए दो परसेंट से लेके सात परसेंट तक डिपेंड करता है और पे करना होता है। जो आपका आउटस्टैंडिंग प्रिंसिपल रहता है उसी के ऊपर ये सात परसेंट कैलकुलेट होता है। इसके साथ ये जो सात परसेंट लगता है इसके ऊपर जो है आपको जीएसटी भी देना हो सकता है। और दोस्तों साथ ही साथ यहाँ पे मैं और एक एग्जांपल दिखाना चाहूँगा। ये देख सकते हो आप एच डी एफ सी बैंक का, यहाँ पे आप देख सकते हो मिनिमम दो परसेंट, मैक्सिमम चार परसेंट आउटस्टैंडिंग जो आपका प्रिंसिपल है उसके ऊपर कैलकुलेट किया जाएगा ये प्री क्लोजर चार्जेस। और ये जो चार परसेंट है इसके ऊपर भी आपको जीएसटी कैलकुलेट होगा। यहाँ पे अगर आप टोटल कैलकुलेट करोगे तो 4.72% जो है आपको एक्स्ट्रा देना पड़ेगा एज ए फ्री क्लोजर या फिर foreclosure charges. और दोस्तों याद रखिएगा ये जो चार्जेस कैलकुलेट होगा ये केवल और केवल आपको जो आउटस्टैंडिंग प्रिंसिपल है उसी के ऊपर होगा। सो आई दोस्तों आई होप अभी आपको समझ में आ चुका होगा कि अगर आप लोन प्री क्लोज या फिर foreclose करते हो तो आपको किन विषय के ऊपर ध्यान रखना पड़ेगा और कितना चार्जेस जो है आपको देना पड़ेगा। सो दोस्तों हम मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम।